हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एक ऐसी मिठाई जिसे कि बिस्किट से बनाया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आइए देखिए बिस्किट से बनके तैयार हुई ये मिठाई कैसे बनाते हैं। यहाँ पे मैंने दो तरह की बिस्किट ली है, दस रुपये की ParleG biscuit और दस रुपये की Oreo biscuit. अब दोनों बिस्किट को पैकेट में से फाड़ के यहाँ प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे जो मैंने Oreo biscuit ली है वो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है। आप अलग-अलग तरह के कोई सा भी फ्लेवर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसके बदले कोई सा भी चॉकलेट बिस्किट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से दोनों बिस्किट को हमने पैकेट में से निकाल लिया है। अब इनका हम पाउडर बनाएंगे। तो पहले ParleG biscuit का पाउडर बना के अलग कर लेंगे। तो बिस्किट को तोड़-तोड़ के मिक्सी जार में डालेंगे और इसके बाद हम इसका पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कितना फाइन पाउडर बनके तैयार हुआ है। अब इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसके बाद इसी तरह से हम Oreo biscuit का पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो बिस्किट को तोड़-तोड़ के मिक्सी जार में डाल लेंगे। इसके बाद इसका फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए Oreo biscuit का भी पाउडर बनके तैयार है। इसे भी अलग बाउल में निकाल लेते हैं। अब इस तरह से यहाँ पे दोनों बिस्किट के पाउडर बनके तैयार हैं। अब हम इनका डो बनाएंगे। तो पहले ParleG biscuit का पाउडर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक tbsp milk powder और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें आवश्यकता अनुसार थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालते हुए इसका मुलायम डो बना के तैयार कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको बनाएंगे ताकि ये जब हम इसे रोल करें तो ये फटे नहीं। तो ये देखिए डो कितना बढ़िया और सॉफ्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह Oreo biscuit का भी मिला लेते हैं। तो Oreo biscuit में हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें इसका हमने जो क्रीम था वो अलग नहीं किया था, उसे भी साथ में पीस लिया था। तो बस दूध मिलाते हुए इसका भी डो बना के यहाँ पे ये देखिए हमने तैयार कर लिया है।
अब डो का थोड़ा सा पार्ट लेंगे और इसको हाथ से ऐसे दबाते हुए पतला सा लंबा सा रोल कर लेंगे और इसके बाद इसके छोटे छोटे पीसेस कट करके तैयार कर लेंगे। और इन पीसेस को हाथ पे ऐसे रोल करते हुए हम इस तरह से बिस्किट बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से सारे पीस के हम बिस्किट बॉल बना लेंगे। इसके बाद दूसरा भी लेंगे डो का पार्ट और इसको रोल करने के बाद छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इसके भी छोटे छोटे बिस्किट बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से Oreo biscuit और ParleG biscuit के छोटे छोटे बॉल बना लेने के बाद अब हम दोनों बॉल में से तीन तीन बॉल लेंगे और इस तरह से एक के बाद एक रखेंगे और उसके बाद इन्हें आपस में दबाते हुए इकट्ठा कर लेंगे। और ये देखिए, अब हम इसको हाथ पे इस तरह से रखेंगे और बिल्कुल हल्का हल्का इसको गोल कर लेंगे। तो ये देखिए, कितना बढ़िया डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर कुछ भी लगा ले, चोको चिप्स लगा ले या फिर टूटी फ्रूटी लगा ले। और इसी तरह से मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। तो तीन Oreo biscuit और तीन ParleG biscuit के बॉल लेंगे और इन्हें आपस में दबाते हुए हल्का सा इकट्ठा कर लेंगे। और इसके बाद बिल्कुल हल्के हाथ से इसको ऐसे हाथ पे घुमा के इसको डिज़ाइन बना लेंगे। और ये देखिए, इसी तरह से हमने यहाँ पे सारे बिस्किट के मिठाई बना के तैयार कर ली है। और इसके ऊपर मैंने यहाँ पे टूटी फ्रूटी लगाया है। और इसके बाद ये मिठाई बनके बिल्कुल रेडी है। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है। आप भी इसको बनाइए और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए।